आप सभी का अभिनंदन है, आप सभी को नमशकार है और एक बहुती महत्वपून विशे आज के इस प्रेसवारता के माध्यम से रखा जाएगा और बाकी जो संदेश आपको भेजा गया था उसके विशे में भी बताया जाएगा पहले तो आज पूरा हिंदुस्तान, पूरा भारतवर्ष और खास करके गुजरात प्रदेश आज बहुत ख्यूब्द है जिस प्रकार का बयान, जिस प्रकार का वक्तव्य, कॉंग्रेस के अध्यक्ष, खडगे साहब ने माननिय प्रधानमंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के लिए दिया है, उन्होंने माननिय प्रधानमंत्री शी नरेंद्र मोदी जी को रावन कहा है, और मुझे लगता है इससे बड़ी द्रिश्टता इस प्रकार के भाशा का प्रयोग इस प्रकार का गाली गलोच अपने प्रधानमंत्री के लिए करना और वह भी गुझरात के सपूत के लिए ऐसे शब्दों का प्रयोग गुझरात में खड़े होकर करना यह उचित नहीं है यह निंदनिय है और कहीं न कहीं यह कॉंग्रेस की मानसिक्ता को दर्साता है नरेंद्र मोदी जी गुझरात के वह पुत्र है नरेंद्र मोदी जी वह गुझराती है जो आज यह कहने से अतिश्योक्ती नहीं होगा कि वो गुझरात के स्वाभीमान के रूप में हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के रूप में विगत आठ वर्षों से काम करते हुए हिंदुस्तान के प्रतेक गरीब को, हिंदुस्तान के प्रतेक पिछडे को, हिंदुस्तान के प्रतेक मजदूर को किस प्रकार से आगे लिया जा सके, उसका विकास कैसे हो, उसके लिए अ ऐसा एक सुपूत हिंदुस्तान को दिया है जिसके लिए पूरे विश्व में आज एक अनुपम छवी बनी है A leader who is considered as a global leader today across the world उसको रावन कहना और उसके लिए इस प्रकार के अपशब्दों का प्रेयोग करना यह केवल और केवल मोदी जी का अपमान है ऐसा नहीं है मलिक आरजुन खड़गे जी, सोनिया गांधी जी, राहूल जी आप जान ले यह प्रत्येक गुजराती का अपमान है This is an insult which is rubbed into every गुजराती यह गुजरात का अपमान है और खड़गे साहब सोनिया जी के कहने पर आपने गुजरात में जाके गुजरात की मिट्टी पर खड़े होकर गुजरात के बेटे के लिए जिस प्रकार के शब्दों का प्रेयोग किया है उससे कॉंग्रेस को आइना दिखाने का काम गुजरात की जनता करेगी बंदुगण मैंने इसलिए कहा कि मलिकार जुन खड़गे जी के ये वक्तव्य नहीं है ये वक्तव्य सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी के है क्यूंकि जिस प्रकार का नफरत गांधी परिवार में नरेंद्र मोदी जी के लिए रहा है नतीजा हुआ है कि आरंभ तो सोनिया जी से होता है और गाली देने का काम तमाम कॉंग्रेस के नेता करते हैं आप याद कीजिए सबसे पहले मोदी जी को मौत का सौधागर मौत का सौधागर कहके संबोधित किया था आदर्निय सोनिया गांधी जी ने क्या नतीजा रहा जब एक गुजराती को जब एक मेहनत कश गुजराती को मौत का सौधागर कहा जाता है तो गुजरात की जनता ने सोनिया जी और कॉंग्रेस पार्टी को इसका जवाब दिया नतीजा हमने देखा है और आज फिर से मलिकार जुन खडगे जी प्रधान मंत्री जी को रावन कह रहे हैं और इतना ही नहीं आज से एक हफ़ते पहले मधुसुदन मिस्त्री जो कॉंग्रेस के बड़े नेता है उन्होंने कहा था कि हम मोदी को आवकात दिखा देंगे मुझे कहते हुए दुख हो रहा है कि आज नरेंद्र मोदी जी पूरे विश्व में हिंदुस्तान कहां खड़ा है किस पाइदान पे खड़े हैं इसको बता रहे हैं 11 नंबर स्थान से अगर हिंदुस्तान पांचवे नंबर का आर्थिक शक्ती बनता है और उसके पीछे नरेंद्र मोदी जी की मेहनत है तो मोदी जी को उकाद दिखाने की बात मदुसुदन मिस्त्री और कॉंग्रेस पार्टी करती है केवल रावन नहीं कहा गया बार बार जो उकाद दिखा देंगे उकाद दिखा देंगे कहा गया है क्या उकाद दिखा देंगे सोनिया जी मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक करके पाकिस्तान को सबक सिखाया पाकिस्तान को अपनी उकाद दिखाई मोदी जी ने जिस प्रकार से आतंकवाद की खिलाफ काम किया है आतंकवाद को अपना उकाद दिखाया कि तुम सर उठा करके हिंदुस्तान में जी नहीं सकते हो आतंकवाद तो इस कारण से आप मोदी जी को रावण और आप मोदी जी को आउकाद दिखाने की विशेवें बताएंगे बंदुगण इतना ही नहीं आप याद करिए किस प्रकार से सेक हुसेन ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के लिए 2022 में कहा था कि वो कुट्ते की मौत मरेगा आप लोगोंने न्यूज में भी दिखाया था पूरा का पूरा इस पे भार्तिय जंतापार्टी ने प्रेस कॉन्फरेंस भी किया था प्रधान मंत्री के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग और सुबोध कांच सहाय ने कहा था हिटलर की मौत मरेगा मोदी आप सोच के देखें किस प्रकार की कामना कॉंग्रेस पार्टी की रही है केवल रावर नहीं कुट्टे की मौत मरना हिटलर की मौत मरना अलका लांबा ने कहा था वो नालायक प्रधान मंत्री है ठीक उसी प्रकार मोदी जी के लिए नाना पटोले ने कहा था कि मोदी को मार भी सकता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष महाराष्टर के आपको याद है ना कि अगर अवश्यक्ता पड़े तो मैं मोदी को जान से मार सकता हूँ यह भी नाना पटोले ने कहा था इतना ही नहीं राक्षस की तुलना एक बहुत बड़े नेता कॉंग्रेस पार्टी के पूर्व मं मंतरी है और अंडीब सुर्जेवाला ने मोदी जी की कंपेरिजन बंदर से भी की थी यह पूरी फैरिस्त के साथ में बैठा हूँ पूरा फैरिस्त है मुझे लगता है कौकरोच यमराज जिस प्रकार के घिनोने शब्दों का प्रयोग मोदी जी के लिए किया गया है मोदी द्वारा उसी से मुझे उर्जा मिलती है जब भरस्टाचारी जब परिवारवादी जब तुष्टिकरन करने वाले नेता गाली देते हैं तो एक बात सपष्ट होता है कि हमारे प्रधानमंत्री कुछ अच्छा कर रहे हैं इस कारण से उन्हें गाली दिया जा रहा है टुक प्रधानमंत्री को गाली देने का काम कर रहे हैं दंदुगन आज भारतिय जन्तापाटी प्रत्यक गुजराती से हांत जोड़के अपील करती है कि आप सभी याद रखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री है उनको रावन कहना रावन का अर्थ ह होता है जो पवित्रता का अपहरन करता है रावन का अर्थ होता है जो पाप का साथ देता है धर्म का साथ नहीं देता प्रतेक गुजराती से आज हम ये अपील करते हैं कि जिस पार्टी के मुखिया ने इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग गुजरात के स्वाभिमान के ल से बाहर निकल कर वोट करें सत्य प्रतीषत 100% गुजराती शुट कम आउट तो वोट अगेंस इस काइंड अफ मेंटालिटी अफ दे कॉंग्रेस पाटी अफ देनिग्रेट अफ दे पोस्ट प्राइम मिनिस्टर आपको बदला लेना है रिवेंज लेना है और ये बदला लोकतांत्रिक तरीके से होना चाहिए ये बदला पार्टिसिपेशन से लोकतंत्र में 100% पार्टिसिपेट करके 100% मतदान अपने सपूत के नाम 100% वोटिंग फॉर दे सन अफ दे सॉयल नरिंद्र मोदी जी इसके माध्यम से ही आप मौत के सौधागर कहने वाली सोनिया जी के पार्टि से बदला ले सकते हैं और उन्हें एक सबक सिखा सकते हैं इतना कहके मैं अपने वाणी को विराम दूँगा कोई प्रशन हो तो अवश्य पूछें मैं पहले तो इस मंच से स्वामी नारायन संप्रदाय को जैश्री नारायन कहूंगा उनका नमन करूंगा मैं खुद भी स्वामी नारायन संप्रदाय से जुड़ा हुआ हूँ और खुद भी अक्षरधाम समय समय पर जाकर पूजा अर्चना करता हूँ ये इतनी बड़ी संस्था है इतनी बड़ी संगठन है और मानव प्रेम का संगठन है किस प्रकार से मानव से मानव को जोड़ा जा सके किस प्रकार से मानवता को आगे बढ़ाया जा सके अनाधी काल से यह संगठन यह संस्था धर्म के आधार पर किस प्रकार देश आगे बढ़ सके सेवा की आधार पर कैसे भारत आगे बढ़ सके इसकी चिंता करता रहता है कहीं फ्लड हो गहीं भुकम्प हो कहीं कोई त्रासदी हो तो हम पहले देखते हैं कि स्वामी जो होते हैं, हमारे स्वामिनात संप्रदाय के, वो खड़े रहते हैं, मगर उस अक्षरधाम अपने आप में गाथा है, उसके बावजूद आम आदमी पाटी का इस प्रकार का गाली, एक तरह आप देख रहे हैं कि प्रधान मंत्री अपना पिताक होया है, प्रधान मंत्री जी की ये शद्धा है, मगर दूसरी तरफ, दूसरे पॉलिटिकल पार्टी का इस प्रकार का बयान, उन्हें मुझे वो अंग्रे जी शब्द कहने से भी बहुत कष्ट हो रहा है, मैं वो शब्द दोराना नहीं चाहूंगा, जिस प बड़े संप्रदाय के लिए, स्वामी नारायन संप्रदाय के लिए, मुझे लगता है ऐसे लोगों को राजनिती में रहने का एक पल की भी उनकी अवश्यक्ता नहीं, यह गुजरात का अपमान है, गुजरात की मिट्टी का अपमान है, अरविंद केजरिवाल जी को माफी मांगनी चाहिए, हाथ जोड़ करके और बर्खास्त करना चाहिए ऐसे विक्ती को, जो इतने बड़े संप्रदाय के लिए ऐसे घिनोने शब्द का प्रयोग कर सकता है, मैं पुनह कहूंगा कि यह जो स्लैंग मैच गाली फेस्टिवल चल रहा है, एक तरफ प्रदानमंत्री को रावन, एक तरफ स्वामी नारान संप्रदाय के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग, गुजरात की जंता को मैं नमन करते हुए कहूंगा कि लोकतंत्र में खड़े होकर अपने आवाज से अपने विशय को दर्ज कराएं कि आप ऐसे गाली के साथ खड़े नहीं ह आप उन्हें सबक सिखाएंगे बहुत ही दुख हो रहा है कि मलिकार जुन खड़गे एक सीनियर लीडर, कॉंग्रेस में इतने वर्षों तक वो बहुत एहम पोजीशन्स में रहे, पदपर रहे, मगर किसी भी कांग्रेसी ने उनके हाथ से चाई पीने तक का इंकार कर दिया, जब भी वो चाई दे थे थे भेदभाव कॉंग्रेस पार्टी में होता है, इतने बड़े लीडर और उनके साथ, उनके हाथ का चाही नहीं पीना चाहता है कोई कॉंग्रेस का विक्ति, ये बहुत ही घिनोनी बात है, और मुझे लगता है आप लोगों से भी, कि आप लोग ये सोनिया जी से अवश्य प सोनिया जी को माफी माँगनी चाहीं, राहूल गंदी क्या कह रहे हैं? क्यों खर्च करेंगे उनके चवी, अरे चवी होगी तो खराब करेंगे ना, अब है ही नहीं तो हम कैसे खराब कर देंगे, आप बताईए, खुद कॉंग्रेस के लोग उनको बुला नहीं रहे हैं, गुजरात के अंदर प्रचार के लिए, हिमाचल वालों ने उन्हें बु बुलाएगी उनको प्रचार के लिए, अब पैसे कौन खर्च नहीं कर रहा है, कॉंगर्स वाले ही उनके उपर दाउन नहीं लगाना चाते, इसमें हम क्या करेंगे, और पूरी तरह से प्रायोजी त्यात्रा चल तो रहा है, फिल्म मी कलाकारों को बुलाया जा रहा है, वो सब प्रायोजन चल रहा है, उनको करने दीजियो, देखिए इस विशह पे इसरायल के जो हमारे एंवोई हैं, जो एंबेस्डर है, उन्होंने अपना वक्तव्वे दिया है, और ये टीवी पे भी चल रहा है, बहुत-बहुत धन्यवाद,